आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है ABCD एक समांतर चतुर्भुज है जहाँ AB और AD का अनुपात बराबर है दो अनुपात एक के। समांतर चतुर्भुज का एक कोण 60 डिग्री है। समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण किस अनुपात में हैं? चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। यहाँ पर प्रश्न को हम लोग समझेंगे एक चित्र के माध्यम से। सबसे पहले एक समांतर चतुर्भुज बना लिया, ए बी सी और डी। यहाँ पर भुजा ए बी और AD का अनुपात दिया गया है दो एक, तो भुजा ए ए बी मान लेते हैं दो सेंटीमीटर और AD हो जाएगी एक सेंटीमीटर। AD बराबर होगी बी सी के, बी सी भी एक, और ए बी बराबर होगी भुजा सी डी के, तो सी डी की लंबाई भी दो सेंटीमीटर। अब यहाँ पर विकर्ण बनाते हैं ए सी और बी डी। हाँ, यहाँ पर जो कोण दिया गया है, एक कोण है साठ डिग्री, तो ये कोण 180 में 60 घटाएंगे तो 120 डिग्री का हो जाएगा। अब हमें बताना है यहाँ पर ए बी और ए सी और बी डी का अनुपात। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले निकालेंगे ए सी का मान। यहाँ पर त्रिभुज ए बी सी में कोण बी 120 डिग्री का है और ए सी का मान यहाँ से निकालेंगे हम लोग कॉस नियम के अनुसार। तो कॉस 120 डिग्री बराबर हो जाएगा, यहाँ पर जो भुजाएं कोण बना रही हैं ए बी और बी सी 120 डिग्री कोण को बना रही हैं, तो इनके वर्गों का योगफल करेंगे, दो का वर्ग धन एक का वर्ग ऋण सामने वाली भुजा का वर्ग घटा देंगे बटे दो गुणे जो भुजाएं कोण बना रही हैं उनका गुणनफल बराबर कॉस 120 डिग्री बराबर होगा ऋण एक बटे दो के। यहाँ एक दो से ये एक दो कट जाएगा। अब आगे इसको हल करते हैं तो दो का वर्ग चार और एक का वर्ग एक, चार और एक पाँच, ऋण ए सी की घात दो बराबर यहाँ से ये हो जाएगा दो गुणे एक दो, दो गुणे दो में गुणा करेंगे ऋणात्मक एक का, तो ये हो जाएगा ऋण दो। अब यहाँ से ए सी की घात दो बराबर हो जाएगा पाँच और ये दो इधर आएगा सात, तो ए सी बराबर हो जाएगा वर्गमूल सात के। अब निकालते हैं BD का मान। तो यहाँ पर एक नियम और समझते हैं। समांतर चतुर्भुज समांतर चतुर्भुज के विकर्णों के वर्गों का योगफल, यानी AC का वर्ग धन BD का वर्ग, ये बराबर होगा चारों भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर। AB का वर्ग धन BC का वर्ग धन CD का वर्ग धन AD का वर्ग। अब यहाँ से इसको हल करते हैं और BD का मान निकालते हैं। AC का वर्ग बराबर हो जाएगा सात के धन BD का वर्ग। यहाँ से AB यानी दो, दो का वर्ग करेंगे, दो का वर्ग चार धन एक धन चार धन एक बराबर हो जाएगा ये दस के। दस में सात घटाएंगे तो तीन बचेगा। BD का वर्ग बराबर तीन के है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं BD बराबर हो जाएगा वर्गमूल तीन सेंटीमीटर, AC वर्गमूल सात सेंटीमीटर, BD वर्गमूल तीन सेंटीमीटर। अब हमें बताना है इनका अनुपात, तो यहाँ से इनका अनुपात लिखते हैं। AC अनुपात BD बराबर हो जाएगा वर्गमूल सात अनुपात वर्गमूल तीन के। ये हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अब चयन करते हैं सही विकल्प का, तो यहाँ पर दूसरा विकल्प दिया गया है वर्गमूल सात अनुपात वर्गमूल तीन। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।